Hi, welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number three, construct quadrilateral PQRS where PQ is equal to 3.5 centimetre, QR is equal to 6.5 centimetre, angle P and angle R are 105 degree and angle S is equal to 75 degree. यहाँ पर हम कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, लेकिन आपको सबसे पहले एंगल Q find करना होगा। Q find करना होगा क्योंकि आप कंस्ट्रक्शन तभी कर सकते हैं जब आपको थ्री एंगल्स दिया हो और उनके बीच में इंक्लूडेड एंगल्स दिया हो। तो यहाँ पर देखिए ये टू sides दिया हुआ है, लेकिन ये इसके बीच में जो एंगल है वो नहीं पता आपको, तो ये पहले एंगल फाइंड करना ही पड़ेगा। यदि आप नहीं फाइंड करते हैं तो आप कंस्ट्रक्ट नहीं कर सकते। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप जो है इस एंगल को फाइंड करेंगे। तो हम जानते हैं कि angle P plus angle Q plus angle R plus angle S equal करेंगे तो 365 आएगा आपका। तो यहाँ पर हम थ्री एंगल्स को ऐड करके और Q find कर लेंगे। तो यहाँ पर हम निकाल सकते हैं it implies angle Q equal to, okay हमने एंगल फाइंड कर लिया है 80 डिग्री, सो आपका एंगल Q हो गया 80 डिग्री। सबसे पहले आप QR ड्रा कर सकते हैं या फिर QP ड्रा कर सकते हैं, मतलब यहाँ से स्टार्टिंग कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर स्टार्ट करूँगा QR ड्रा करके 6.5 सेंटीमीटर लाइन सेगमेंट। ओके, हमने QR line segment 6.5 centimetre का ड्रा कर लिया है। अब Q पॉइंट पर हम एंगल 80 डिग्री बनाएंगे यूजिंग प्रोटेक्टर। ध्यान दीजिएगा सेंटर से जो लाइन यदि राइट साइड में जाती है तो आप हमेशा ऊपर वाले स्केल का यूज करेंगे, और यदि सेंटर से लेफ्ट में जाती है लाइन तो हम नीचे वाले स्केल का यूज करते हैं। ओके, तो यहाँ पर नीचे, यहाँ से देखिए Q से R की तरफ इधर जाना है तो हमें राइट साइड में जाना पड़ेगा, सो हम बाहर वाले मतलब कि ऊपर वाले स्केल का यूज करेंगे। आप देख सकते हैं कि हमने 80 डिग्री के डायरेक्शन में मार्क कर लिया है यहाँ पर। तो अब ये Q पॉइंट और ये जो मैंने मार्क किया है पॉइंट, यहाँ से ज्वाइन करते हुए हम एक रे ड्रा करेंगे QX। तो हमने QX ड्रा कर लिया है। नाउ ये आपका एंगल है 80 डिग्री। अब ध्यान दीजिएगा Q को सेंटर मान करके 3.5 सेंटीमीटर का रेडियस लेकर के हम एक मार्क करेंगे जिससे पॉइंट P मिल जाएगा आपको। तो हमने यहाँ पर मार्किंग कर ली है और ये इंटरसेक्शन, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन जो आपका है वो क्या है, P है। जैसा कि आप देख सकते हैं P पॉइंट पर 105 डिग्री का एंगल बनाना है आपको, तो इस P पॉइंट पर हम बना लेंगे 105 डिग्री का एंगल और साथ ही साथ हम R पर भी बना लेंगे 105 डिग्री एंगल। ये दोनों एंगल जब बनाएंगे तो दो रे निकलेंगे आपका P, यहाँ से P से जो है PY एंड R से RZ, दोनों जो है एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेंगे जो पॉइंट S होगा। ओके, तो ध्यान दीजिएगा R पर हमें यदि बनाना है 105 डिग्री का एंगल तो R से Q जो है इधर लेफ्ट साइड में है, देयरफॉर हम नीचे वाले स्केल का यूज करेंगे।
और एक पॉइंट बना लेंगे 105 के डायरेक्शन में। तो आपका देखिए 100 और 110 के बीच में होगा 105। सो यहाँ पर हम एक पॉइंट बना लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि 100 एंड 110 के बीच में जो है हमने मार्क कर लिया है। अब ये आर और इस पॉइंट को ज्वाइन करते हुए हम एक रे ड्रा करेंगे आर जेड। तो हमने आर जेड यहाँ पर कंस्ट्रक्ट कर लिया है। सो हम आपका यहाँ पर जो एंगल बन गया वो है आपका 105। अब पी पॉइंट पर हम सेम एंगल बनाएंगे 105 डिग्री। तो ध्यान दीजिएगा पी क्यू आपका नीचे की तरफ है इधर, तो आप यूज करेंगे नीचे की तरफ से, ऊपर की तरफ से आप ध्यान मत दीजिएगा, बस देखिए कि पी यदि इधर लेफ्ट साइड में है, इधर हम सॉरी राइट साइड में इधर पी क्यू ड्रा किया गया है, इस इसके जो स्केल आपका है यहाँ पर प्रोटेक्टर, उसके हिसाब से ये नीचे राइट की तरफ जा रहा है, देयरफॉर हम ऊपर वाले स्केल का यूज करेंगे। तो यहाँ पर जो ऊपर वाले स्केल में आप देखेंगे 105 डिग्री आपका यहाँ पर है, 105, तो 100 और 110 के बीच में यहाँ पर पॉइंट, तो हम एक पॉइंट ले लेंगे यहाँ पर। जैसे कि आप देख सकते हैं कि 105 डिग्री के डायरेक्शन में हमने एक पॉइंट ले लिया है। तो P और इस पॉइंट से ज्वाइन करते हुए हम एक रे ड्रा करेंगे जो इंटरसेक्ट करेगा आर जेड रे को, और वो पॉइंट मिलेगा आपको P। तो आप देख सकते हैं हमने ये पॉइंट P फाइंड कर लिया है। So we have constructed this quadrilateral as required. So this is your required quadrilateral. यदि आपको अच्छा लगा ये कंस्ट्रक्शन तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को और अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं। और यदि आपके मन में कोई भी डाउट है तो बिल्कुल आप कमेंट कर सकते हैं। Okay, thank you so much for watching, bye.